हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar police constable 2019 आज हम जो बात करने वाले हैं, ये OMR SHEET में जो लोग गलती किए हैं उनके बारे में बात करेंगे। बहुत लोग RESULT के बारे में पूछ रहे थे कि मैंने OMR SHEET में दो रोल नंबर भर दिया है, गलत कर दिए हैं, किसी ने हेड राइटिंग लिखना छोड़ दिया है, तो इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा, उनका आएगा RESULT कि नहीं आएगा, इस बारे में हम लोग बात करेंगे। ठीक, देखिए ये डाउट सेशन हम देख रहे हैं और मैं बार बार आप लोग को बोलता हूँ कि आपके दिमाग में कोई भी डाउट है, Bihar police दरोगा, Bihar police constable या आपका बीपीएससी जो भी है, बिहार के जो भी एग्जाम है उससे रिलेटेड आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। ये सबसे ज़्यादा पूछा गया था सवाल, ये आपको 12 जनवरी जो एग्ज़ाम हुआ था Bihar police का दो शिफ्ट में, और फिर 8 मार्च, 8 मार्च को सबसे ज़्यादा ये हमसे पूछा गया कि आप सर बताइए कि मेरा RESULT आयेगा कि नहीं, कॉल कर कर भी और यहाँ तक कि मैसेज के थ्रू भी ये पूछा गया। तो मैंने ये वीडियो इसीलिए तैयार किया कि आपका सारा डाउट क्लियर हो जाए और किनका RESULT आता है, किस कंडीशन में आता है और किस कंडीशन में नहीं आता है, इस पर पूरा मैं आपको डिटेल बता दूं। ठीक, तो अभी भी आपके मन में इससे रिलेटेड जो भी Bihar police से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। चलिए हम शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देखिए, ये आपको देखिए राहुल कुमार जी बोले थे कि Bihar police का गोला रंगने में रोल नंबर गलत हो गया है तो RESULT बनेगा कि नहीं बनेगा, ये राहुल कुमार जी का है। और यहाँ पर सुनीता राज बोल रही हैं कि सर मेरा ओएमआर पर कॉपी संख्या में आठ लिखना था और आठ लिखकर आठ वाला गोला भर दिए, लेकिन उस लाइन में तीन नंबर वाला गोला पर थोड़ा सा टिक हो गया है। थोड़ा सा टिक हुआ है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपके RESULT पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, RESULT आ जाएगा। थोड़ा सा टिक हुआ है तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए, मैं आपको वीडियो बनाकर बताया था एग्जाम देने से जाने से पहले बार बार वार्निंग मैंने किया था कि ऐसा गलती ना कीजिएगा, जो कि बार बार एग्जाम हॉल में गलती हो जाता है। तो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन पढ़ लीजिए, अनुदेश क्या है ये पर यहाँ पर आप पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपका जो उत्तर पत्र होगा वो दो प्रतियां होगी, एक कार्बन कॉपी होता है नीचे की तरफ। अगर आप, आपको लगता है कि आपने नब्बे क्वेश्चन सही किया था और आयोग आपका सत्तर क्वेश्चन ही बता रहा है तो आप आरटीआई के थ्रू ये वाला कार्बन कॉपी मंगा सकते हैं। फिर लेकिन आपको अगर ये गलत साबित होता है तो उसका बड़ा मिसकी साइड इफेक्ट भी पड़ता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। सी एस बी सी से अगर मंगाते हैं या कोई भी जहाँ से मंगाते हैं तो आपको दूसरा बार तीसरा बार देने में थोड़ा हिचकते हैं। ठीक, यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर दो प्रतियाँ होती है, मूल और इसके, इसके नीचे द्वितीय पाल प्रति। उन्हें अलग करने या हटाने की कोशिश ना करें, उन्हें अलग करने हटाने की कोशिश ना करें। बहुत लोग क्या करते हैं कि कार्बन कॉपी हटा देते हैं जो कि उनका ही एविडेंस है, ऐसा नहीं करना चाहिए। ठीक, फिर आता है सिर्फ यहाँ पर देखिए, सिर्फ नीला या काला बॉल पॉइंट पेन ही इस्तेमाल करें। तो जो लोग नीला या ब्लू जो भी इस्तेमाल किए हैं काला, उनका सही है, लेकिन जेल पेन नहीं इस्तेमाल करना था, साथ में पेंसिल नहीं इस्तेमाल करना था। जो लोग ये किए हैं वो बहुत बड़ा गलती किए हैं। फिर आता है तीसरे नंबर पर क्या कि यहाँ पर उत्तर पत्रक में कोई भी अन्य निशान नहीं लगाए, कोई भी निशान नहीं लगाया जाए। कहीं कहीं कोई क्या करता है, बैठे बैठे इसमें ही स्टार बना देता है, कोई ऐसा बना देता है, तो उनका तो अलग ही निकाल कर रख दिया जाता है, उनका चेक ही नहीं होता है। फिर चौथा नंबर देखिए, चौथा नंबर है कि ज़रूरत के विवरण सावधानीपूर्वक भरे, मीन्स की जो ज़रूरत के विवरण है उतना ही भरे, ज़्यादा ना भरे। यहाँ पर देखिए प्रश्न पुस्तिका में दिए हुए अनुच्छेद के उत्तर पत्र में दी गई जब अंग्रेजी और हिंदी में नकल करें, मीन्स कि आपको जो हेड राइटिंग में लिखना होता है उसे नकल करना होता है, जो कि आपको क्वेश्चन बुकलेट में दिया रहता है, ठीक। फिर देखिए छठवां, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर देखिए रोल नंबर और प्रश्न पुस्तक संख्या के अनुसार बॉक्स नंबर दो और तीन क्रमशः बहुत ही सावधानी से भरे, बहुत ही सावधानी से भरे। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि ये करना है और कैसे भरना है, तो ये वाला सही है, ऐसे जो भरे होंगे वो गलत है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो ही क्यों बना कर दिया है, एक रोल नंबर वाला और एक क्वेश्चन बुकलेट नंबर वाला, क्योंकि यही सबसे महत्वपूर्ण होता है। इसमें जो भी गलती करता है उसका समझिए RESULT रुक जाता है। अब यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर आपको एक बात बताने वाला हूँ, ध्यानपूर्वक समझिएगा, पाँच से दस बारह मिनट का ये वीडियो होगा, लेकिन अच्छे से आप समझ जाइएगा, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। जो आपका होता है मेन, आपके जो OMR SHEET का पहचान यही होता है, ये वाला होता है, ये जो होता है यही रीडिंग करता है, ठीक। तो ये वाला होता है। फिर दिमाग से रखिएगा कि ये वाला पर छेड़छाड़ कभी नहीं करना चाहिए, कोई भी एग्जाम हो इसमें छेड़छाड़ नहीं करना चाहिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर उत्तर पुस्तिका में लिखे गए अनुच्छेद को पुनः अपनी लिखावट में हिंदी या अंग्रेजी में लिखे, तो उत्तर पुस्तिका में इसकी आपके जो क्वेश्चन बुकलेट मिलेंगे वहाँ पर लिखे रहते हैं, कुछ भी लिखे रहते हैं, हिंदी इंग्लिश में आपको लिखना रहता है तो वो लिखना रहता है। क्या किए हैं बहुत लोग यही वाला चीज़ जगह उतार दिए, यहाँ पर यही वाला क्या कर दिया, कॉपी कर दिए, क्योंकि जल्दीबाजी में लोग किए होंगे यही वाला, क्योंकि मेरे पास बार बार आया था ऐसा कि मैंने यहाँ पर ऐसा लिख दिया, लेकिन उनका कुछ नहीं होगा, RESULT आ जाता है, उनका कोई दिक्कत नहीं होता है। ध्यान रखिए, दो चीज़ ध्यान में रखना होगा आपको कि आइंदा से ऐसा गलती ना कीजिएगा, क्योंकि ये जो होता है ये किस लिए होता है, ये आपको लास्ट में होता है। जैसे मान लीजिए कि आप एग्जाम कोई और दे रहा है, दौड़ने कोई और जा रहा है, उस समय ये होता है, अगर पकड़े जाते हैं तो इससे राइटिंग मिलाया जाता है, और आपका फिर अगर मान लीजिए हाइपोथेटिकली शक भी होता है तो ये मिलाया जाता है, और अगर मिलाते समय ये देखा जाएगा कि आपने ये लिखा है वो नहीं लिखा है, तो बस आपको डांट डपट लगाया जाता है और कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन ये आपका एविडेंस है, तो इसे कभी नहीं ये करना चाहिए, ठीक, क्योंकि आपका एविडेंस यही रह जाता है कि आपने एग्जाम हॉल में अपीयर हुआ, बाकी ये हुए, आपका थंब भी होता है, वो भी होता है, लेकिन ये भी बहुत बड़ा एविडेंस होता है आपका कि आप ही हेड राइटिंग में ये सब किए हैं। फिर रोल नंबर देखिए, यहाँ का जो क्रूशियल होता है रोल नंबर और क्वेश्चन बुकलेट नंबर होता है, इसे कभी नहीं गलत करना चाहिए, इसे कभी नहीं, कभी नहीं गलत करना चाहिए। यहाँ पर देखिए ये आंसर है, पहले ये बात कर लेते हैं आंसर। आंसर में कोई भी मान लीजिए गलत भी कर दे रहे हैं तो वो आप अपना है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मान लीजिए मैंने इकतीस नंबर क्वेश्चन बनाया, मैंने इसमें तीन रंग दिया, तो ये क्वेश्चन ही खत्म हो जाता है, इस क्वेश्चन ही खत्म हो जाता है, इसका कोई नंबर नहीं मिलता। अगर नेगेटिव रहता है तो फिर नेगेटिव कट जाता है। ये वाला में आप समझ गए होंगे। अब हम बात कर लेते हैं रोल नंबर, सबसे महत्वपूर्ण और क्रूशियल पार्ट होता है यहाँ का OMR SHEET का। OMR SHEET मीन्स होता क्या है, तो OMR SHEET जो है ये ऑप्टिकल फाइबर के सिद्धांत पर काम करता है, मीन्स की ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन पर सिद्धांत पर काम करता है कि ये पहचानता है, ऑप्टिकल मार्क की सहायता से ये पहचानता है। ये क्या करता है, रीडिंग भी करता है। जैसे मान लीजिए हमने इसमें भर दिया, ये जो है यहाँ पर लिख दिया, जो भी अंक लिखना था लिख दिया, सही सही इसमें सभी अंक लिख दिए। अब कोई क्या किया है कि इसमें भी गलत अंक लिख दिया है और भरा है सही, इसमें लिखा है अंक गलत लेकिन भरा है सही, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यही मेन आपका जो गोला भर रहे हैं ना, यही आपका डिसाइड करेगा, यही आपका मेन यही डिसाइड करेगा, ये मात्र गोला, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब हम देख लेते हैं कि जो लोग सही ऊपर भरे हैं और नीचे गोला गलत किए हैं तो उनका इफेक्ट क्या होता है। तो दो तीन कंडीशन होता है। तीन कंडीशन क्या होता है कि कोई लोग मान लीजिए ये चार मेरा यहाँ पर था, रोल नंबर में है चार, ठीक, मैंने चार इसको बहुत अच्छे से भर दिया, ठीक, मैंने चार बहुत अच्छे से भर दिया, गोला भर दिया और तनी सी बाहर निकल गया, तो वो क्या रीडिंग करेगा, अच्छे तरीका से वो आ जाता है, रिजल्ट कर लेगा। लेकिन मान लीजिए मुझे यहाँ पर चार भरना था और मैं भूल से तीन भर रहा था, भर रहा था, यहाँ पर देखिए मैं क्या बोल रहा हूँ, भर रहा था, मात्र इतना ही टिक हुआ है, फिर मैंने यार अरे यार चार भरना था तो मैंने पूरा चार भर दिया, इनका भी रिजल्ट आ जाएगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। फिर देखिए फिर चार भरना था मुझे, लेकिन मैंने क्या किया कि चार भरने की जगह तीन भर दिया पूरा अच्छे तरीका से, फिर मैंने क्या किया चार भर दिया, रिजल्ट नहीं आएगा। फिर आ जाइए, चार भरना था, मैंने चार तीन भर दिया था, गोला में तीन भर दिया था, फिर मैंने क्या किया कि सर से मांगा क्या, वाइटनर मांगा, और इसे मैंने फिर ऐसे भरकर मिस की ये वाला तीन वाला भरकर फिर मैंने चार भरा, नहीं रहेगा रिजल्ट। वाइटनर लगाने की क्या जरूरत है, वाइटनर मिस की ये साफ साफ बोल रहा है कि ये जो सिद्धांत पर काम करता है वो रे पास करता है। कहने का मतलब सिंपल भाषा में मैं आपको बताता हूँ, रे पास करने का क्या मतलब, मान लीजिए ये चार गोला है, ये चार गोला में देखिए मैं बड़ा थोड़ा बना रहा हूँ, मान लीजिए यहाँ पर एक दो तीन चार, ये चार गोला है, इस गोला को मुझे भरना था, भर दिया। अब क्या होगा, ये मशीन में जाएगा, मशीन में जाएगा तो ये तीनों से रे पास होगा, इससे नहीं पास होगा, इससे पास नहीं होगा, तो ये हमारा रीडिंग हो गया, रीडिंग हो गया ना कि इससे पास नहीं हुआ तो मेरा रीडिंग हो गया कि ये वाला आंसर था, सही होगा तो अच्छा होगा, नंबर मिल जाएगा, गलत होगा तो नंबर कट जाएगा। लेकिन मान लीजिए मैंने यहाँ पर ऐसे दो भर दिया एक ही रो में, ये ए बी सी डी मान लीजिए ऑप्शन है, तो मैंने ये दो भर दिया, अब वो गया, वो तो कंफ्यूज हो जाएगा, ये दोनों से नहीं पास हो रहा है, तो वो क्वेश्चन ही निगलेक्ट कर देता है, या जो होता है रोल नंबर ही निगलेक्ट कर देता है और आपका रीडिंग ही नहीं दिखाता है। तो मैंने ये जो बताया था कैसे से आपका जो डाटा एंट्री आप करते होंगे तो आप समझ में गए होंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या आ जाएगा, रोल नंबर आ जाएगा आपका, यहाँ पर आ जाएगा क्या, जो आपने क्वेश्चन मैं हाइपोथेटिकली बता रहा हूँ, और भी तीन चार रो इसमें होते हैं। यहाँ पर क्या हो जाता है, आपका सही आ जाता है, गलत आ जाता है, कितने क्वेश्चन छोड़े हैं, ओवरऑल आ जाता है, नेगेटिव किए हैं तो वो आ जाता है, ऐसे आपका पढ़ने में आ जाता है। लेकिन जब रीडिंग ही नहीं करता है तो यहाँ पर कोई आपका डिटेल नहीं दिखाता है और फिर वहाँ पर लोग छोड़ देते हैं। अब किस हालत में लोग चेक करते हैं, गलत होने के बाद भी दोबारा चेक करते हैं, अगर वहाँ पर अच्छे इंसान है पहला, दूसरा कैंडिडेट कम है, यहाँ पर दोनों मामला में फेल हो जाएंगे। पहला नंबर ये Bihar police constable का हो रहा है, बहुत ज़्यादा दस से ग्यारह लाख कैंडिडेट का OMR SHEET चेक करना है, लोग चेक करने में लग चुके हैं, OMR चेक करना है, फिर रिजल्ट देना है, ठीक। अब आपको पता है कि बहुत पेपर भी इधर उधर आंसर किया हुआ है, तो पहले से ही लोग गुस्से में होंगे। जिस बात को ध्यान में रखिएगा, जो गलत हो जाता है ना फिर वो चेक नहीं करते, और नब्बे से पंचानवे परसेंट यही हालत पाया गया है, नब्बे से पंचानवे परसेंट में कि आपको छाड़ दिया जाता है, रोल नंबर में थोड़ा भी गलत होता है। तो मैंने तरीका बता दिया कि कैसे आप इसके रिजल्ट आ सकता है, कैसे ना। अब जो लोग गलती किए हैं वो क्या करेंगे, जो लोग गलती किए हैं, इससे पहले मैं अब देख लूँ question booklet number. Question booklet number में भी जैसे सेम ही मैंने आपको बताया था जो वही है, क्योंकि दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों का रीडिंग होता है तभी समझ में आता है कि आपका क्वेश्चन बुकलेट नंबर में आपको क्वेश्चन बुकलेट नंबर दिया रहता है जो कि यहाँ पर भरना होता है और फिर नीचे रंगना होता है, इसमें भी वैसे गलती नहीं करना है। फिर यहाँ पर देखिए, अब अगर आप गलती कर दिए हैं तो आप क्या अनुमान लगा सकते हैं। देखिए आप गलती कर लिए तो धैर्य रहकर चुपचाप बैठ जाइए, मीन्स कि अगला जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो करिए, आपको अभी फिजिकल में नहीं लगना है। क्यों मैं बार बार ये बात कर रहा हूँ, क्योंकि इस बार बहुत से लड़के ऐसे थे, दो तीन लड़के मेरे पढ़ाए हुए लड़के थे जो एट्टी परसेंट क्वेश्चन किए थे बिहार दरोगा में, लेकिन उनका RESULT नहीं आया। क्यों? क्योंकि वो पहले ही बता चुके थे आकर सर मैंने OMR SHEET में गलत कर दिया इसलिए मेरा RESULT नहीं आएगा। मैं उसी समय उनको समझा दिया था कि अगली तैयारी की आप लग जाइए, और वो लोग अगली तैयारी में लगे थे, उनका RESULT नहीं आया। अगर मान लीजिए उनका RESULT आ जाता तो वो लोग मेंस में लगते। तो वही है कि अगर आपका RESULT आ जा रहा है, चेक करने वाला बहुत ही अच्छा इंसान है, दोबारा वहाँ पर चेक कर देगा। मान लीजिए जो दो रंगे होंगे उसमें से एक काट कर फिर दोबारा चेक करेगा, दोबारा चेक कर, तीसरा चेक कर देगा, तो वो हो सकता है। लेकिन नब्बे परसेंट से पंचानवे परसेंट मामला में ये नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ध्यान से देखिए, जब ये रोल नंबर ही रीडिंग नहीं करेगा तो पूरा डिटेल कहाँ से उसका निकाल कर रखेगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि अभी आप RESULT का वेट कीजिए। अगर RESULT में आपका नाम आ जा रहा है, आपका रोल नंबर आ जा रहा है, तो आप क्या कीजिएगा कि अगला फिजिकल की तैयारी कीजिएगा। और जो लोग बार बार ये कहकर भड़का रहे हैं कि फिजिकल के लिए समय नहीं मिलेगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि फिजिकल के लिए आपको समय मिलेगा, आप उतने दिन में फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं अगर शुरू से ही इस मन बना चुके होंगे कि Bihar police constable में जाना है। लेकिन उन लोगों के लिए मैं बता रहा हूँ ये जो कि आपको नहीं RESULT का मात्र वेट करना है, RESULT का आप वेट करते रहिए, ठीक, RESULT का वेट कीजिए और अपना एग्जाम अगला तैयारी कीजिए। जो भी एग्जाम के फॉर्म भरे होंगे रेलवे में या कोई अदर क्षेत्र में, वो तैयारी कीजिए। इसमें मत कि इसका RESULT आएगा कि नहीं आएगा, ठीक, बेसिक। फिर से मैं बता दूँ, ये वाला में जो भी कुछ भी भर दिए इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसमें अगर आप दो रंग दिए हैं और फिर वाइटनर का भी इस्तेमाल किए हैं तो ये आप अपना मिस की RESULT का इंतजार कीजिएगा, हो सकता है कि आ सकता है पाँच पाँच परसेंट आ सकता है, पंचानवे परसेंट नहीं आएगा, ठीक। फिर वहीं बुकलेट नंबर में भी है, बुकलेट नंबर में भी वही है, ठीक। इसमें भी, इसमें आप कोई भी गलती किए होंगे आंसर रंगने में, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक। ये आप नीचे आ जाइए, नीचे में यहाँ पर जो था ये वीक्षक का हस्ताक्षर कराना था जो वहाँ पर चेक करने वाले थे, ये अगर छूट गया तो काम खत्म आपका, आपका नहीं आने वाला है RESULT. यहाँ पर आपका हस्ताक्षर था, ये छूटने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन ये नहीं छूटना चाहिए, लेकिन ये भी नहीं छूटना चाहिए। लेकिन वहाँ पर ध्यान से देखा जाता है कि आपका अटेंडेंस, अटेंडेंस हुआ है कि नहीं। एक आपको कॉपी लेकर लोग आते होंगे, आपका फोटो रहता है, आपसे यहाँ पर साइन कराया जाता है, यहाँ पर साइन कराया जाता है, फिर थंब लगवाया जाता है, वो देखा जाता है मिलाकर, ठीक। तो कोई भी आपको एविडेंस नहीं ये छेड़छाड़ करना चाहिए कि मान लीजिए यहाँ पर जो लिखना है आपको अच्छे से लिखना चाहिए, अगर गलती किए होंगे तो अगली बार से मत गलती कीजिएगा, ठीक। तो बार बार मेरे से ये कमेंट बॉक्स में पूछा जा रहा था कि RESULT आएगा कि नहीं आएगा और क्या करना चाहिए हम लोगों को, तो अगले एग्जाम की तैयारी में लगना चाहिए। और जो लोग गलती कर चुके हैं तो देखिए बात कड़वा लगेगा लेकिन सच्चाई यही है। और आप फॉरेस्ट गार्ड के भी एग्जाम में देखे होंगे लगभग लगभग बहुत लोग छटे हुए थे OMR SHEET की गलती करने के कारण ही, तो वो लोग भी ऐसा ही गलती किए थे। मैं बहुत लोगों से बात भी करता हूँ, ऐसा नहीं है, मैं मुझे पता है। और आपको अगर अलग जगह से भी पता करना है दूसरी जगह से तो आप पता कर सकते हैं, लेकिन मैंने ये वीडियो बनाया इसीलिए कि बार बार आप लोगों के द्वारा ये पूछा जा रहा था, ठीक। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। अगर Bihar police constable, बिहार दरोगा, बीपीएससी या बिहार के कोई भी एग्जाम से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये डाउट सेशन का दूसरा वीडियो था और वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।